श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि करवा चौथ का बहुत ही पावन सा दिन था और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने पूजा को बहुत ही अच्छे तरीके से कर लिया होगा या फिर आप पूजा बहुत अच्छे से करने वाले होंगे, है ना। देखो, बहुत ज़्यादा डाउट था लोगों को, भैया चलो ठीक है हम लोग करवा चौथ का जो पूजा है वो कर लेंगे, लेकिन हम लोग को जो पूजा के सामान होंगे, जैसे जो चौकी होगी उसे हमें कब हटाना है, जो करवा होगी, जो उसमें लकड़ी होती है उसे हमें कब हटाना है, मिठाई हुआ, फूल माला, चावल, है ना, चलनी वगैरह जो होती है ना, दीपक का हमें क्या करना है, जो सुपारी हम इस्तेमाल करेंगे या क्या करेंगे, जो श्रृंगार के सामान है, उन सभी सामानों का हम लोग को क्या करना है, इसी की बात इस पूरी वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ पाएँ और आप सही ढंग से इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से व्यवस्थित कर पाओ, ठीक है ना। देखो यहाँ पे आप सभी लोग को जो करवा चौथ की पूजन सामग्री होती है वो यहाँ पे स्पेशल तरीके से आपको शो हो रही होगी फोटो में, है ना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फूल वगैरह इस्तेमाल करते हैं, जो चावल के दाने होते हैं, माता की चौकी हो गई, बहुत सारे फल होते हैं, सरगा होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। साथ ही साथ माता का श्रृंगार भी होता है और श्रृंगार सामग्री भी होती है। अब देखो, सबसे पहले हम लोग एक एक चीज़ की तरफ बढ़ते हैं। जो एक हम लोग यूज़ करते हैं इस तरीके से, जिसको हम लोग सीख बोलते हैं ना, हम लोग के यहाँ तो सीख बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोला जाता है मुझे नहीं पता, बताइएगा जरूर। देखो, जो सीख हम लोग इस्तेमाल कर लेते हैं, दो चार सीख जो भी स्त्रियां इस्तेमाल करती हैं, जब आपकी पूजन खत्म हो जाए, है ना, तो इन सीख को क्या करो, संभाल के रखो। और जब भी महादेव के शिवलिंग के पास जाओ या फिर महादेव के मंदिर के पास जाओ, तो उनके मंदिर के पीछे जमीन के अंदर नहीं दबाना। मतलब जैसे होता है ना कि ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, मैं एक मिनट बताऊं, ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है, ये ऐसे आपको जमीन के अंदर दबा देना है और ये फूल ऊपर होना चाहिए। अगर इतना नहीं कर सकते हो तो आपके घर के आसपास में पीपल का पेड़ हो, वट का पेड़ हो, उसके नीचे भी रख सकते हो, है ना। इतनी बात समझ में आई। कुछ लोग के यहाँ करवा मिट्टी का होता है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके यहाँ जो करवा होता है वो फूल का होता है, स्टील का होता है। अलग-अलग जगहों पे, अलग-अलग घरों में अपनी अलग-अलग मान्यता होती है। आपके यहाँ जो भी करवा हो, ध्यान रखिएगा कि करवा को बार-बार चेंज नहीं किया जाता है। आजकल की तो जो महिलाएं हैं ना, उनको रील का बड़ा शौक हो गया है, इंस्टाग्राम देखते देखते वो बार-बार जो करवा होता है उसे चेंज करती रहती हैं। आपको एक बार जो करवा शादी में मिल गया हो, या फिर एक बार जो आपके हस्बैंड ने आपके लिए खरीद दिया हो, या फिर आप खुद ही जा करके खरीद लिए हो, उसी करवे का इस्तेमाल आप बार-बार किया करो ना। इससे क्या होता है कि दिन प्रतिदिन आपके जो पति हैं, जो आपके हस्बैंड हैं, उनकी उम्र तो बढ़ेगी, साथ ही साथ उनके जीवन में तरक्की भी होगी। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो करवा बार-बार चेंज नहीं किया जाता, जो करवे का इस्तेमाल किया उसे संभाल करके घर में रख देना, अगली बार की करवा चौथ पे उसी करवे का इस्तेमाल करो, ठीक है ना। समझ में आई बात मेरी? तो ये चीजें आ गई हैं। दूसरी चीज बात करते हैं जो सबसे ज्यादा मेन है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो चलनी होती है ना, ये इस चलनी के अंदर जो दीपक को रख करके जब हम लोग दर्शन करते हैं चंद्र देवता का, हम बात करते हैं कि भैया सबसे इंपॉर्टेंट तो यही दीपक होता है, इस दीपक को हमें क्या करना चाहिए। देखो, ये जो दीपक होता है ना, इस दीपक को आपको क्या करना है, संभाल करके रख देना। संभाल के करने मतलब क्या है कि फेंकना मत। इसका इस्तेमाल आप हमेशा अपने घर में जो भी दीपक वगैरह इस्तेमाल करते हो, मैं जो उपाय बताता हूँ या फिर गुरुजी के जो उपाय होते हैं, उस उपाय में भी सेम दीपक का इस्तेमाल कर सकते हो, फेंकने वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। समझ रहे हो ना? तो इस दीपक की तो बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर है। दूसरा जो सबसे बड़ी बात है, महिलाएं यहाँ पे भी गलती करती हैं, जो चलनी होती है ना, इन चलनी का भी दान कर देती हैं। अरे ऐसी गलती मत किया करो, चलनी का दान कभी नहीं किया जाता। अगर आप कभी चलनी का दान करते हैं तो इससे आपके घर में जो अन्न होता है उसकी कमी होना स्टार्ट हो जाती है। तो कभी भी चलनी का दान मत किया करो। हर साल चलनी खरीदने की जरूरत नहीं है, जब तक टूट ना जाए, कट ना जाए, फिट ना जाए, तब तक चेंज मत किया करो। इसी चलनी का इस्तेमाल हर बार हर करवा चौथ पे किया करो, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई है। आगे बढ़ते हैं। जो सबसे मेन चीज़ है कि भैया जो हम लोग पूजन करेंगे करवा माता का, हम लोग माता की जो चौकी होगी उसे हम कब हटाएंगे। देखो, रात में पूजन करने के बाद में, ठीक है ना, जब तक सुबह का सूर्योदय ना हो जाए तब तक जो चौकी होगी उसे नहीं हटाना चाहिए। कुछ लोग सूर्योदय से पहले उठाते हैं, कुछ लोग सूर्योदय के बाद उठाते हैं। आपके यहाँ जो नियम हो, जो प्रथा चलती हो वैसे करिएगा, बट कोशिश करेंगे सूर्योदय के समय के पास में आप इस चौकी को उठाएंगे। रात में जब पूजन कर लो, पूजन करने के बाद ही बहुत सारे लोग चौकी को हटा देते हैं। ये बहुत बड़ी कमी है, बहुत बड़ी गलती होती है, ऐसी गलतियां नहीं करते, है ना। जो सबसे मेन चीजें हैं उसी की हम लोग बात करने जा रहे हैं। एक होता है चावल, है ना, जो हम पूजा लोग करते हैं उसमें चावल भरते हैं ना लोटे में, वो लोटे का जो चावल होता है ना, उस चावल को क्या बोला जाता है आपको पता है? उस चावल को बोला जाता है दान का चावल। कौन सा होता है? वो दान का चावल होता है। इसीलिए जो लोटे के अंदर आपके चावल आपने रखा था, कटोरी के अंदर, जैसे भी पूजा होता है आपके यहाँ, उस चावल को खुद इस्तेमाल नहीं करना है, उसे किसी ब्राह्मण देवता, किसी पंडित जी को दान कर देना, ठीक है ना। इतनी बात समझ में, क्योंकि वो कौन सा चावल है? दान का। जितने भी फूल वगैरह आपने समर्पित किए हैं, इन फूल वगैरह को उठा के घर के आसपास नदी, तालाब, सरोवर, कुआं, बावड़ी हो, उसमें विसर्जन कर देना। जितने भी फल हों, महादेव की तो पूजन आप कर नहीं रहे हो कि फल आप खा नहीं सकते, आपकी इच्छा हो तो फल खा भी सकते हो, यहां पे कोई दोष नहीं लगने वाला है। या फिर आपकी इच्छा हो तो किसी ब्राह्मण देवता, किसी दानी को, दीन दुखिया को आप फल क्या कर सकते हो, दान भी कर सकते हो, क्योंकि करवा चौथ के दिन दान का भी बहुत बड़ा महत्व होता है और इसीलिए कार्तिक मास को दान का महीना भी कहा जाता है ना। तो आप चाहें तो फल वगैरह जो मिठाइयां थी उन्हें दान कर सकते हैं। श्रृंगार के सामान को आपको किसी सुहागिन महिला को देना होगा। मेरी बात सुनिएगा, चाहे तो आप किसी ब्राह्मण को दे सकते हो अगर आपकी इच्छा हो, वरना आपके ही घर में जो भी कोई सुहागन महिला हो उसे दे सकते हो, और खुद भी इस्तेमाल करना है तो कर सकते हो, क्योंकि ये कौन सी है, ये एक तरीके की माता का प्रसाद माना जाता है। तो तीन ऑप्शन आपके पास में है, आपको खुद इस्तेमाल करना है खुद इस्तेमाल करो, आपको किसी सुहागन महिला को देना है सुहागन को दे दो, या किसी पंडित जी को देना है उन्हें भी दे सकते हो। ये भी एक तरीका होता है इन सभी चीजों का इस्तेमाल करने का, है ना। बाकी जो भी चीजें बच गई हैं आपके घर में जैसे भी पूजन वगैरह होता होगा, कुछ लोग आटे का चंद्रमा भी बनाते हैं, तो उन जो चंद्रमा को बनाया जाता है ना आटे का, आपके यहाँ बनाया जाता कि नहीं बनाया जाता, एक बार नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चावल के आटे से बनाया जाता है, चंद्रमा बनाई जाती है ना, उसी पे पूजन करती है महिलाएं। तो अगर आपके यहाँ चंद्रमा बनाया जाता है तो वो चंद्रमा भी किसी भी ब्राह्मण को भी आप दान कर, ब्राह्मण को ही दान देना है और किसी को भी दान नहीं करना है। इतनी बात समझ में आई है। अब देखो एक छोटी सी बात आपको बताने जा रहा हूं। देखो मैंने आपसे क्या कहा कि जो करवा होता है ना वही लोग इस्तेमाल करते हैं, और अक्सर महिलाएं जो होती हैं जो उनके शादी में करवा मिला हुआ होता है, कोई गिफ्ट किया होता है या फिर कन्यादान के समय में करवा ही बहुत सारे लोग गिफ्ट करते हैं, उसी को इस्तेमाल किया करो। बार बार हर साल करवा को खरीदने से जो पति की आयु होती है वो क्षीण होती है। चलने मैंने आपको बता ही दिया कि क्या करना है। बाकी एक छोटी सी बात आपको और बता दूं कि यह जो दिन होता है इस दिन हमें शिव पार्वती की पूजन की जाती है। किसकी? तो इसीलिए आप लोगों को माता सती और भोले शंकर का एक दीपक भी जरूर जलाना है। उस दीपक को जलाने से पहले एक छोटा सा काम कर दो, जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है ना। देखो भाई समझने की कोशिश करते हैं इस उपाय को। मैंने आपको बताया यह दीपक हमें कौन सा जलाना होगा, शिव पार्वती का दीपक जलाना। ऐसे ही एक मिट्टी का दिया लो या फिर उसी दीपक का इस्तेमाल कर सकते हो जिससे आपने चंद्र देवता के दर्शन किए थे ना। दीपक को लेना और दीपक को लेकर के साथ ही साथ आपको एक कमल गट्टा भी लेना है, क्योंकि कार्तिक का महीना चल रहा है तो कमल गट्टे का इस्तेमाल जरूर करना। इन सभी चीजों को लेकर के जहां से भी आपके घर में चंद्र देवता के दर्शन हो रहे हों, चाहे आप छत पे चले जाओ, चाहे आप नीचे जमीन पे ही रहो, कहीं पे भी रहो, जहां से चंद्र देवता के दर्शन हो रहे हों उनके पास में जाकर के उस दीपक को रखना, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा, मैंने आपको बता रखा है दीपक को डायरेक्ट नहीं रखेंगे, थोड़ा सा चावल का दाना रखेंगे और फिर आपको शिव पार्वती का एक दीपक लगाना है। एक ही बत्ती में एक और बत्ती जब आप जोड़ देते हो, इसका मतलब होता है कि आपने शिव पार्वती का क्या करा दिया, मिलन करा दिया। और जब हम शिव पार्वती का मिलन कराते हैं तो दीपक के अंदर क्या डालते हैं, घी डालते हैं। इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो मिलन कराने के बाद में जब आप, अ, चंद्र देवता के सामने उस दीपक को प्रज्वलित करो, जलाओ, तो यहाँ पे चंद्रेश्वर महादेव या फिर चंद्रमौली महादेव का ध्यान करके उस दीपक को जलाना है। साथ ही साथ महादेव से, माँ सती से ये भी विनती करती हैं कि हे देवी माँ, हे शिव शंभू, जैसे आपके रिश्ते दूर दूर तक मशहूर हैं, दूर दूर तक लोग आपकी, अ, विचारों की बात करते हैं, आपके साथ रहने की बातें करते हैं, इसी प्रकार से आप जैसा ही हमारा और हमारे पति का रिश्ता बनाए रखना, इसीलिए शिव पार्वती मिलन का दीपक हम जला रहे हैं। ऐसे प्रार्थना करके जब दीपक जला दो चंद्रमौली या चंद्रेश्वर महादेव के नाम से, उसी के अंदर एक कमल गट्टा डाल देना, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। फिर इन सभी चीजों को उठा करके किसी नदी के अंदर ले जाके डाल देना है ना। करके जरूर देखिएगा, शिव पार्वती मिलन दीपक आपको जरूर चलाना है। बाकी मैंने कोशिश की आप सभी को बहुत ही अच्छे से हर एक चीजों को समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।